इस वाइस वेलकम टो माई चैनल और आज के अपनी वीडियो में हम बात करने जा रहा हैं विटमीन ए डे क्रीम के बारे में जैसे कि अब सब लोग जानते हैं कि हम अपनी सकीन को मौस्टराइज करने के लिए बहुत ही ज्यादा मौस्टराजर ट्राइज करते हैं या फिर हम क जिसमें कोई chemical भी mix नहीं होगा तो इस वज़े से मैंने एक experiment किया है vitamin E day cream के बारे में और इसमें मैंने जो ingredients mix किये हैं वो तो आप समझ सकते हैं कि मैंने कोई भी बाहर का product यूज नहीं किया होगा मैंने सबके सब home remedies या फिल सबके सब घर की चीज़े यूज की हुई है और इसको apply करने के बाद यह बहुत ही smooth feel कराता है बहुत ही soft skin हो जाती है और यह अंदर तक skin में absorb हो जाता है यानि कि ना तो इसमें thickness लगते है ना ही इसमें dryness लगते है और ना ही इस sticky होता है तो अगर आप इसको बनाएंगे और इसका इस्तेमाल करेंगे तब आपको इसके बारे में पता चलेगा तो मैं अगर आप इसको अभी आप लोगों को apply करके दिखा रही हूँ कि इसको apply करने के बाद हमें कैसा feel होता है यह मैंने थोड़ा सा लिया है और ले लेती हूँ शायद camera में दिखाए नहीं दे रहोगा यह मैंने इतना सा लिया और मैं यहाँ पर आपको apply करके दिखाती हूँ शायद ज्यादा कम है यह मैंने लिया और मैं इसको apply करके दिखाती हूँ यह बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है और ना स्टिकी है ना ही एक जैसे होता है कि बहुत ज्यादा खीच रही हो इसकी जो जिस तरह से इसको अपलाई करने में बहुत ही स्मूध है और अपलाई करने के बाद जब आपकी स्कीन आप देखेंगे तो एकदम सॉफ्ट सी नजर है देखा है यह बहुत ही अच्छा मॉइस रजर है जब आप इसको यूज करेंगे तब आपको इसके बारे में पता चलेगा बांकेट की जो क्रीम होती है जो हमारी बजट के पूरी तरह से बहार होते है और यह जो मैंने घर की क्रीम बनाई हुई है बहुत ही अच्छी क्र क्रीम है ऐसा भी नहीं है कि आपको लगा लिया और साइड इफेक्ट भी नहीं करेंगे क्योंकि इसको बनाने में जो मने इंग्रेडियंट्स यूज किया है उसके बारे मैं आपको बताती हूँ इसको बनाने के लिए मैंने चुली थोड़ा सा बनाया था और उसके हिसाब स आप ये इंग्रेडियंट मिक्स कर लें और उसको मिक्स करके आप किसी भी अपने इस्टोर कर लिजिए यह बहुत अची क्रीम है और जब आप इसका इस्तमाल करेंगे तब आपको इसके बारे में पता चलेगा क्योंकि मैंने खुद भी 3 दें मार्केट से तो कही गुणा बेटर है और आप इसको काफी दिन तक कुछ फ्रीज में रखने की तील लूट कि पर एघ्च मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लाइक कर दीजिए मेरे वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि मैं आपको ऐसे ही होम रेमिडी बना बना कर बताती रहूं और यह तो DIY है बहुत अच्छी है आप प्लीज आप इसका इस्तमाल कीजिए बनाईए मैं बोल्ड यू बनाईए बहुत अच्छा क्रीम है यह क्रीम इसको बनाई तो इसको बनाने के लिए मैंने यूज किया 1 तेबल स्पून रोज वाटर हाफ टेबल स्पून ओलीव ओल और हरा आफटेबल एलवेरा जल और इसमें हम एड़ कर लेंगे एक विटमिनी कैपसूल इन सारे इंग्रेडियन्स को हम प्रॉपर मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं कि यह जो मिक्सचर जो पेस्ट है एक अच्छी तरह से यह एक क्रीमी फॉर्म में कर्वर्ट हो जाता है